दिल्ली में कोरोना की रफ्तार नहीं थम रही जुटसा दिल्ली में कोरोना ने 109 लोगों को मौत के मुँ में समा दिया यानि की दिल्ली में कोरोना का जो कहर है जो रफ्तार है वो रुक नहीं रही है आपना के घेहरे समन्दर से हम निकलकर हम किनारे की तरब बढ़ रहे हैं हम सबी के साथ पुरानी शेर सायरी चलती है ऐसा न हो जाए कि हमारी किस्ती भी वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था ये सिती हमें नहीं आने देनी है प्रधान मंत्री क्यों सावधानी बरतने की बात कह रहे है क्यों वो कह रहे है कि कहीं ऐसा रहो कि हमारी भी कश्टी वहाँ डूप जाए जहाँ पानी कम था तो उसका जवाब है ये तस्वीरें तस्वीरें दिल्ली की ओखला सब्जिमंडी की है जहाँ आपको कोरोणा का कोई खौफ लोगों में नहीं दिखेगा चारों तरफ लापरवाही ही लापरवाही यहाँ जो लोग दिख रहे हैं उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि सोशल डिस्टेंसिंग जैसी चीज तो इरहें मालूम ही रही और मास्क लगाना तो दूर की बात हो गई है राजधानी दिल्ली में कोरोना से हर दिन सौ से अधिक मौत हो रही है लेकिन इसका डर लोगों में नहीं है लेकिन इसके बाबजूद भी आप मारकेट प्लेस में पहुंचे कहीं भी पहुंचे सोचल डिस्टेंसिंग बेसक संभव ना हो पाए लेकिन लोगों ने मास्क भी प्रॉपर नहीं लगा रखा है अब ये दूसरी तस्वीर देखिए यहां आपको और लापरवाही दिखेगी दिली में कोरोना से कितने भयानक हालात हैं इसका अंदाज़ा आपको दिली के सबसे बड़े शम्शान घाट की तस्वीर को देख कर हो जाएगा पंजाबी बाग शम्शान घाट में अंतमसाजकार के लिए 95 प्लेटफॉर्म है इनमें से 42 प्लेटफॉर्म सिर्फ कोरोना मरीजों के अंतमसाजकार के लिए रिजर्व करने पड़े लेकिन इसके बाद भी शम्शान घाट में आग नहीं बुझ रही शवों की लाइन खत्म नहीं हो रही ये देखे एक लाइन से जिए जिताएं जल रही है ये सभी COVID के dead body है और वो जो आज पहुची है यहाँ पे उनका अंतमसंसकार किया जा रहा है दिल्ली का कोई ऐसे समसान घाट नहीं है जहाँ पे खाली हो जगए हर जगए पहले से ही hospitals के द्वारा information दी जाती है कि आज इतनी dead bodies यहाँ पे आ रही है जिनका अंतमसंसकार होना है कोरोना की वज़े से दिल्ली का बुरहाल है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में कोरोना के 6224 नई positive के सामने आये है जिबकि एक दिन में कोरोना से फिर 100 से ज़दा मरीजों ने दम तोड़ दिया दिल्ली में कोरोना से पिछले 4 दिनों में 400 से ज़दा लोगों की मौत हो चुकी है इन में से 230 लोगों की मौत तो पिछले 48 घंटों में हुई है अभी भी दिल्ली में हर घंटे 5 लोगों की मौत हो रही है वेंटिलेटर कम पढ़ रहे हैं, होस्पिटल्स में बेड नहीं है और तो और शम्शान, घाट और कबरिस्तान में भी जगह कम पढ़ रही है कोरोना का संक्रमट सिर्फ दिल्ली में ही नहीं बढ़ा गुजरात भी कोरोना की नई लहर की चुपेट में है 24 घंटे में 1510 के सामने आए, जब किसी दोरान 16 मरीजों की मौत हुई संक्रमट बढ़ने के बाद गुजरात के एहमदबाद सूरत राजकोर्ट वडोदरा जैसे शेहरों में नाइट करिफी लोगाना पड़ रहा है गुजरात के इन शेहरों में भी काफिला पर वही बढ़ती गई जिसका खामियजा दुखने लगा है पूरा का पूरा परिवार पूरी की पूरी सूसाइटीज कोरोना की चपिट में है चिंता की बात ये है कि आब ये वाइरस नए इलाकों में भी पहुंचने लगा है एहमदबाद के रहाईश इलाके माइक्रो कंटेन्मेंट जोन घुशित किये गए है 78 एक्टिव केसेज हैं इस वक्त और करीब 304 फ्लैट्स एक बड़ी स्कीम जो है इसके 304 फ्लैट्स जो हैं करीब 1200 की पॉपुलेशन को कवर करते हुए ये फ्लैट्स हैं जिनको माइक्रो कंटेन्मेंट जोन में कनवर्ट कर दिया गया है और इसके अलावा इसी बोपल इलाके में सफल परिसर वान और सफल परिसर टू की जो स्कीम्स हैं वहाँ भी पिछले 14 दिनों में करीब 80 केसिस इन दोनों स्कीम्स को मिला करके सामने आये हैं मुक्य मांदिर्यों के साथ बैठक मैं प्रधान मद्रे ने साफ कर दिया कि जब तक वैक्सिन ना आए तब तक समहल कर चलने की जरूरत है इसलिए कोरोना से बचना है तो तब तक मास्क लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें